वर्ल्ड कप की ये कैसी तैयारी है? आखिर क्या है टीम मैनेजमेंट का गेम प्लान, जो ना तो फैंस की समझ आ रहा और ना ही क्रिकेटर्स की समझ में। आखिर क्यों Team India वर्ल्ड कप से 2 महीने पहले अपने EXPERIMENTS आजमाने में जुटी है? EXPERIMENTS भी ऐसे जिसमें Team India खुद ही गिरती भी जा रही है। Team India वर्ल्ड कप की अपनी इस तैयारी में कितनी आगे है, ये वेस्ट इंडीज के खिलाफ 3 मैचों की वनडे सीरीज के शुरुआती दोनों मैचों में ही नजर आ गया, जहां पहले वनडे में विंडीज टीम को 114 रनों पर रोकने के बाद भारत ने भी 115 बनाने में अपने 5 बल्लेबाज गंवाए, जबकि दूसरे वनडे में तो टीम का हाल इससे भी ज्यादा बुरा हुआ, जब आत्मविश्वास ढूंढने की कोशिश कर रही विंडीज टीम ने Team India को 181 रनों पर ही समेट दिया और बाद में 6 विकेट से मुकाबला भी जीत लिया। सीरीज में 2 मैचों के बाद जहां भारत को 2-0 से आगे होना चाहिए था, वहां अपने EXPERIMENTS के चक्कर में भारत अब 1-1 से विंडीज टीम के साथ बराबरी पर है। सीरीज का तीसरा और डिसाइडर बन चुका मुकाबला कल यानी 1 अगस्त को खेला जाएगा, जहां पर इंडिया अपने और नए EXPERIMENTS के साथ नजर आती है या फिर बिना EXPERIMENTS के, ये देखना और भी दिलचस्प रहेगा। बहरहाल विंडीज से मिली इस हार के बाद अब former Indian pacer Venkatesh Prasad ने Team India की अप्रोच और एटीट्यूड पर सवाल चिन्ह लगाया है। साथ ही इंडिया के चले आ रहे हार के सिलसिले के कारण को भी बताया है। Venkatesh Prasad ने सवाल अपने ट्विटर हैंडल पर ट्वीट कर पूछे और लिखा, टेस्ट क्रिकेट को छोड़ दें तो बाकी दोनों फॉर्मेट में इंडिया का खेल पिछले कुछ समय में काफी साधारण रहा है। बांग्लादेश, साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज में हार मिली, फिर लगातार T20 world cup में खराब प्रदर्शन दिखा। ना तो हम इंग्लैंड की तरह रोमांच बनाने वाली टीम है और ना ही ऑस्ट्रेलिया की तरह हावी होने वाली। मनी और पावर के बावजूद हम सिर्फ आम टीम की तरह बनकर रह गए हैं और एक चैंपियन टीम से काफी दूर हैं। हर टीम की तरह Team India भी जीतने के लिए खेलती है, लेकिन टीम के इरादे और रवैया एक बड़ा कारण है जो बार बार टीम ऐसा खेल रही है। जबकि इंडियन लेजेंड Kapil Dev का तो ये तक कहना है कि आज के समय के खिलाड़ी पैसा आते ही व्यवहार भी बदल लेते हैं। उन्होंने ये बात लिटिल मास्टर सुनील गावस्कर के बयान पर बोली, जब सुनील गावस्कर ने सवाल उठाए थे कि आज के क्रिकेटर्स किसी से सलाह लेना नहीं चाहते, जैसे कि पहले के दौर में क्रिकेटर्स किया करते थे। बस इसी बात पर उन्होंने बोला, कभी कभी जब ज्यादा पैसे आने लगते हैं तब व्यवहार भी बदलने लगते हैं। आज के क्रिकेटर्स खुद को ही सब कुछ समझते हैं, बस यही अंतर है। मैं यही कहूंगा कि अभी भी इनमें बहुत ऐसे क्रिकेटर्स हैं जिन्हें मदद की जरूरत है। स्पोर्ट्स तक ब्यूरो।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।